Hello Friends, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का वीडियो है वो हमारी जो ES6 की सीरीज चल रही थी उसका ट्वेंटी सेकेंड वीडियो है और अभी के लिए हमारा जो वीडियो है ये लास्ट वीडियो होगा हमारी सीरीज का। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सिंबल्स के बारे में। क्या होता है सिंबल्स? तो सिंबल्स की जब मैं भाई बात करता हूँ यहाँ पे तो जो सिंबल्स है वो एक प्रिमिटिव टाइप है। प्रिमिटिव टाइप मतलब हम लोगों ने ऑलरेडी JavaScript में स्ट्रिंग पढ़ा था प्रिमिटिव टाइप, नंबर पढ़ा था प्रिमिटिव टाइप, बूलियन पढ़ा था। उसी तरीके से अब हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे किस चीज को, symbol को। तो क्या करते हैं यहाँ पे, बहुत पहले सिंपल काम करते हैं। मैं एक आपके लिए यहाँ पे वेरिएबल बनाता हूँ, लेट्स से नेम वन, इसमें एक वैल्यू डालते हैं Vishal, एक वेरिएबल बनाते हैं नेम टू, इसके अंदर भी वेरिएबल एक वैल्यू डालते हैं Vishal. दो वेरिएबल दोनों में सेम वैल्यू। अभी हम बोलते हैं कंसोल डॉट लॉग और थोड़ा सा स्क्रीन को कर देते हैं जूम, जिससे कि जो फोन पे है उसे भी थोड़ा क्लियर दिखाई दे। और यहां पे हम बोल देते हैं this triple equal to this. तो अब आप बोलेंगे यार ये क्या टाइम पास कर रहे हो, इसमें बताने की क्या जरूरत है, जब दो चीजों में आपस में वैल्यू सेम है तो वो बराबर भी होंगे, ऑब्वियस सी बात है। यहीं पे आ जाता है symbol का कॉन्सेप्ट। बस मैं खाली यहां पे इतना करूंगा symbol, इसको भी कॉपी करके नीचे डालेंगे, इससे भी बंद करेंगे और इससे भी बंद करेंगे। अब आपका आउटपुट हो गया यहां पे फॉल्स। तो symbol बेसिकली क्या करता है, ध्यान रखेंगे एस हमारा कैपिटल है। symbol हर चीज को एक यूनिक वैल्यू में ट्रीट करता है। यहां पे जब मैं ये symbol की बात करता हूं तो ये क्या करता है, इसकी एक कोई रैंडम वैल्यू बना देता है, ऐसी वैल्यू, इसके लिए एक अलग वैल्यू और इसके लिए एक अलग वैल्यू। अब हर एक चीज के लिए एक अलग वैल्यू, ये एक अलग चीज देगा, ये एक अलग चीज रिटर्न करेगा रन टाइम पे, ये दिखेगा कहीं नहीं, आपको बैकएंड पे बता रहा हूं मैं, ऐसा चलेगा। तो इसकी ये कुछ इस तरीके से वैल्यू देगा, इसकी ये कुछ इस तरीके से वैल्यू देगा। इस वजह से जब आप इन दोनों चीजों को चेक करते हो तो ये आपको जो आउटपुट है वो आउटपुट यहां पे दे देता है फॉल्स। अब आप बोलेंगे यार ये क्या फालतू की बेवकूफ़ी वाली चीज बता रहे हो हमें, पर आगे चल के इसका यूज देखेंगे, बहुत अच्छा यूज है और यूज होगा ये कई जगह आपका। तो symbol की जहां तक हमने बात करी, symbol क्या करेगा, हमें एक यूनिक वैल्यू हर एक चीज की दे देता है। देखने में आपको वो सेम लगेगा पर आउटपुट जो है वो आपको यूनिक आएगा। चलिए फिलहाल ये जो हमने पूरा तामझाम करा है इन सबको मैं जरा फिलहाल के लिए कमेंट आउट कर देता हूं। अभी के लिए हम लोग क्या करते हैं, ये जो symbol लिखा मैंने, अगर मैं इसको कमेंट आउट करूं तो मुझे क्या आउटपुट मिलता है। तो जो हमने लिखा था symbol Vishal, वही चीज मुझे यहां पे आउटपुट पे मिल जाती है। अगर मैं यहां पे बोलूं टाइप ऑफ नेम, इसका टाइप क्या है, तो अगर आप इसका टाइप ऑफ क्या हो गया, T Y P E, spelling क्या लिख रहे हैं, टाइप ऑफ। तो अगर आप इसका टाइप भी चेक करेंगे तो जो इसका टाइप आएगा वो आपका यहां पे symbol आ जाएगा। ठीक है जी। अगर मैं नेम को प्रिंट कराता हूं तो आपको प्रिंट हो जाएगा। अगर मैं इसको मेरे डॉक्यूमेंट में कॉल कराऊं यानी कि अलर्ट का यूज करें तो क्या होगा, तो देखिए ये आपको एरर देगा। देखिए कंसोल में आपका प्रिंट होगा, पर जब आप इसको डॉक डॉम में प्रिंट कराना चाहेंगे तो नहीं चलेगा। उसके लिए आपको बोलना पड़ेगा टू स्ट्रिंग। जब आप टू स्ट्रिंग बोलेंगे मतलब हमने बोला कि ये एक symbol टाइप का है और इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके हमें दे दो, तो आपको ये चीज ऐसा आउटपुट में मिल जाएगी। अब आप चाहते हैं कि भाई ये जो डेटा है इसके अंदर की वैल्यू आपको चाहिए, तो आपको यहां पे लिखना पड़ेगा सिर्फ डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन इस बार एक प्रॉपर्टी है इसमें, देखिए डिस्क्रिप्शन आ गया तो हमारे पास ये आउटपुट आ गया। तो बेसिक symbol मैंने आपको बता दिया कि कैसे इसकी अगर आपको वैल्यू रिट्राइव करनी है आप कर सकते हैं और कैसे ये चलेगा। चलिए आगे चलते हैं इसके केस में हम लोग। अब देखिए एग्जाम्पल में चलते हैं जहां से हमें समझ में आएगा कि symbol की जब हम बात करते हैं इसका फायदा क्या है, यूज क्या है। तो मैं ये सब चीजों को फिलहाल के लिए हटाता हूं। कॉन्स्ट एक वेरिएबल बनाते हैं, let's say student, S T U D E N T is equal to, और यहां पे मैं एक ऑब्जेक्ट बना के डेटा डालता हूं। तो यहां पे मैं बोलता हूं कि जो इसका नेम है, लेट्स से सॉरी, जो इसका नेम है वो हमने डाल दिया Vishal, इसकी जो सिटी है वो डाल दी हमने नोएडा। मैं दोनों को ही सिंगल कोट में ले लेता हूं, नहीं तो कुछ कंफ्यूज हो जाएगा। चलिए जी, अब अगर मैं यहां पे स्टूडेंट को कंसोल कराऊं, C O N S O L E dot log, तो मेरे पास मेरा जो पूरे का पूरा डेटा है वो यहां पे आ जाएगा। बिल्कुल ठीक है। अब अगर मैं बोलूं student dot name is equal to Amit, इस बार क्या होगा, ये है प्रॉब्लम। अगर मैं इसका नाम चेंज करने गया तो इसने मेरे ऑब्जेक्ट के अंदर जो नाम है उसको भी चेंज कर दिया। पर अगर मैं चाहता हूं कि ऐसी चीज ना हो तो हम क्या करें, तब हम लोग यहां पे एक तरीके से यूज कर सकते थे symbol का। कैसे करेंगे देखिए, तो मैंने बोला यहां पे कॉन्स्ट नेम, हमारा वही नाम जो नीचे रखा है इज इक्वल टू symbol, और यहां पे मैंने डाल दिया लेट से अमित। इस बार अगर मैं इसको कमेंट आउट करूं और इस बार अगर मैं स्टूडेंट को प्रिंट कराऊं तो क्या होगा, आप बोलेंगे क्या होगा, कुछ नहीं होगा। पर अब अगर मैं इसकी वैल्यू को इधर डाल दूं, अब देखिए क्या आएगा आउटपुट।
ये देखिए हमने क्या करा, जो इसकी की है बेसिकली उसको यहां पे चेंज कर दिया और उसको चेंज करके हम लोगों ने यहां पे symbol कर दिया। तो इस तरीके के सिनेरियो में आप जो है यहाँ पे बेसिकली अगर यूज करना चाहें तो आप यूज करते हैं। जब भी हमें एक हमें यूनिक आइडेंटिफायर जो है हमारा बनाना हो, उस केस में जो है हमारा जो symbol है हम उसका यूज यहाँ पे कर सकते हैं। चलिए अब थोड़ा सा चेंज करते हैं इसे, एक आपको दूसरी चीज दिखाता हूं मैं। हम लोग इधर आए तो हमने क्या करा, एक कॉन्स्ट बनाया लेट्स से एक्स, और इसकी वैल्यू रखी मैंने symbol, और यहां मैंने बोल दिया लेट से एक्स को मैंने बोल दिया एक्स symbol, कुछ भी जो वैल्यू है मैंने यहां पे डाल दी। सिंपल जो सीधी सी कहानी है वो हमने कर ली। अब क्या करते हैं, एक हम लोग यहां पे ऑब्जेक्ट बनाते हैं ओबीजे नाम से, जैसे पहले करा था कुछ कुछ उसी तरीके से हम लोग करेंगे यहाँ पे। चलिए जी, इसके बाद क्या करते हैं कि हम लोग यहाँ डाल देते हैं OBJ of x is equal to let's say कुछ भी डाल देते हैं एक्स symbol, यहाँ पे डाल देते हैं Vishal. ये ध्यान रखिएगा यही एक्स मैंने यहां लिया है और इस बार मैं बोल देता हूं OBJ of let's say y is equal to Amit. तो मैंने एक ओबीजे बनाया यहाँ पे और इसके एक्स पे मैंने कुछ डेटा डाला और वाई पे कुछ डेटा डाला। यहाँ पे ध्यान रखेंगे ये एक्स और ये एक्स एक ही चीज है। अब मैं यहाँ पे एक फॉर लूप चलाता हूं और इस फॉर लूप में मैं बोलता हूं कि की इन ओबीजे, और अगर मैं यहां पे कंसोल डॉट लॉग बोलूं, कंसोल डॉट लॉग, और यहां पे बोलूं आपको कि ओबीजे से की को निकाला जाए, अब देखिएगा आउटपुट क्या आएगा। अमित, Vishal कहां गया? चलिए एक चीज और ऐड करते हैं इसमें, नमित, और यहां बोल देते हैं जेड, नमित आया। एक और symbol बना के देखते हैं, X one X two X one X two. कुल मिला के यहां पे क्या हुआ कि जो symbol हमने बनाए वो symbol अगर आप यहां पे देखें तो जब आपका लूप चलता है फॉर लूप, यहां पे उस फॉर लूप में जो आपके symbol है यहाँ पे वो नहीं चलते हैं। ये आपको मुझे बताने का मतलब था यहाँ पे कि जब भी आप फॉर लूप का यूज करेंगे तो जो फॉर लूप आपका होता है वो क्या करता है कि जो symbol होते हैं उनको इग्नोर कर देता है। कौन? फॉर लूप यहाँ पे। चलिए एक और चीज देखते हैं, फॉर लूप देख लिया, अब एक बार हम लोग जेसन पे भी चलते हैं, इस ऑब्जेक्ट को जेसन में भी कन्वर्ट कर लेते हैं। तो मैं यहां डाल देता हूं जेसन डॉट, क्या करते हैं हम लोग, स्ट्रिंगिफाई।
S T R I N G I F Y, और इसको कर देते हैं OBJ को। अभी देखते हैं आउटपुट, सेम टू सेम कहानी। तो ध्यान रखेंगे कि जब भी हम symbol की बात करते हैं तो अगर हमने फॉर लूप चलाया है, लूप चलाया है और जेसन लिया है, तो ये इन दोनों के केस में हमारा जो symbol है उसको इग्नोर कर देगा और जो नॉर्मल वैल्यू होगी खाली उसको लेगा। इन शॉर्ट symbol कहाँ पे यूज करना है, जब भी हमारे पास यूनिक आइडेंटिफायर बनाना है, एक ऐसी चीज जिसके अंदर हम लोगों ने symbol को डाला है वो चीज हमारी रिपीट नहीं होनी चाहिए, वहां पे हम लोग symbol का अगर यूज करना चाहें तो वहां पे हम इसका यूज कर सकते हैं। I guess clear हुआ होगा आपको यहाँ पे symbol का कॉन्सेप्ट। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो और लास्ट वीडियो हमारा ES6 की सीरीज का रिगार्डिंग symbol. तो ES6 की सीरीज हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। इसके बाद हम लोग कुछ नया स्टार्ट करेंगे। काफ़ी सारी चीज़ें मैंने सोची हुई हैं JavaScript के अंदर ही करने का, कोई फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी को हम लोग उठाएंगे और उसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल में देखेंगे। तो वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे इसी तरीके के वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Thank you.